हम लोग बात कर रहे थे भौतिक भूगोल के बारे में और इसमें आप लोगों ने लास्ट क्लास में देखा होगा कि हम लोग ज्वालामुखी के बारे में विस्तार से चर्चा किए थे। आज की इस क्लास में हमें भूकंप के बारे में बात करनी है। आप लोग सुनते रहते हैं ना कि भूकंप के झटके लगे हैं, तो उसी के बारे में एक सामान्य जानकारी हम लोग देखेंगे। और ये सभी क्लासें आपकी UPSC और आपकी स्टेट PCS को ध्यान में रखते हुए कवर की जा रही हैं। आप में से कुछ लोगों के ये भी सवाल रहते हैं, क्या ये क्लासें वन डे एग्जाम या स्कूल टाइम में जो पढ़ रहा है कॉलेज में उनके लिए भी महत्वपूर्ण हो सकती हैं? तो देखिए बिल्कुल हो सकती हैं। आप लोग जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके पुराने क्वेश्चंस पेपर और उसका पाठ्यक्रम यानी कि सिलेबस उठा के देखिए। अगर भूकंप भौतिक भूगोल से आपकी परीक्षाओं में भी क्वेश्चंस आते हैं तो ये क्लासें आप लोगों के लिए भी महत्वपूर्ण रहेंगी। और इसके लिए एक सेपरेट आपकी प्लेलिस्ट सूची बना दी गई है जिसका नाम है UPSC and state PCS prelims special classes के नाम से। तो प्रीलिम्स का पूरा सिलेबस यहाँ आपको कवर मिल जाएगा और एक एक क्लास को आप लोग देख सकते हैं। देखिए सबसे पहले अगर हम लोग भूकंप की बात करें ना, तो भूकंप का सीधा सा मतलब आप लोग उसके शब्द से ही उसका अर्थ निकल आता है। तो सबसे पहले तो किसी की परिभाषा आपको पढ़नी है तो उसके शब्द को ही देख लिया करिएगा। जैसे भूकंप, यानी कि आप देखिए भू का मतलब पृथ्वी और कंप का मतलब कंपन, यानी कि पृथ्वी का कांपना। क्या कहते हैं इसे? भूकंप कहते हैं। और अगर आप लोगों को परिभाषा लिखनी है एक लाइन में तो आप कह सकते हैं कि भूकंप या भूचाल पृथ्वी की सतह के हिलने को कहते हैं और यह पृथ्वी के स्तरमंडल लिथोस्फीयर में ऊर्जा के अचानक मुक्त हो जाने के कारण उत्पन्न होने वाली भूकंपीय तरंगों की वजह से होता है आपका भूकंप। और आप देखिए नुकसान होता है, कई बिल्डिंगें इमारतें गिर जाती हैं, रोड फट जाते हैं, आपने देखा होगा सड़कें में बीच में दरार आ जाती है। यही आप देखिए इस तरह की कई आप देखिए बहुत सारी हानि भी होती है मानव जनित, फिर चाहे संपत्ति की देख लीजिएगा आप लोग। और इसी इसीलिए आजकल आप देख रहे हैं कि भूकंप को ध्यान में रखते हुए, पृथ्वी को हिल हिलते हुए एक तरह से ध्यान में रखते हुए इमारतें इमारतों का निर्माण किया जा रहा है कि अगर भूकंप आता है तो उन्हें सहन कर सके। आप देखिए पाकिस्तान में, किसमें, पाकिस्तान छोड़िए जापान जाइए, यहाँ आप देखेंगे हमारी प्यारी पृथ्वी है, जापान यहाँ देखने को मिलेगा। जापान में आप देखिए कि भूकंप अगर आता है तो वहाँ कम तबाही देखने को मिलती है, क्योंकि जापान में आप देखिए वहाँ तकनीक इस तरह की लगाकर इमारतों को, मकानों को बनाया जाता है कि भूकंप के हिसाब से सह सकें उसे भूकंप को, तो वो पहले से ही सावधानी रखते हैं। अगर उतनी ही तीव्रता का हमारे यहाँ भूकंप आ जाए तो आप देखिए कितने लोगों की डेथ हो, मालूम ही नहीं चलेगा।
तो पहले से ही वो सावधानी रखते हैं। वैसा ही हाल है कि देखिए आप लोग की एक गांव में एक शेर आता है, वो शेर बार बार आता है, तो आप देखते हैं कि उस गांव के लोग क्या करते हैं कि एक आप देखते हैं कि सावधानी बरतने लगते हैं। लेकिन आप देखिए कि वही गांव के आदमी अगर सावधानी ना बरतें और उसे ध्यान में ना रखें तो कई लोगों को खा जाएगा वो शेर। तो वही है कि हमारे यहाँ बाढ़ की देख लीजिए समस्या, हर साल बाढ़ आती है, लाखों लोग प्रभावित होते हैं। जैसे ही बरसात का मौसम खत्म होता है, बाढ़ खत्म होती है, हम लोग भूल जाते हैं। अगले साल फिर आती है, फिर परेशान होते हैं। हम लोग उसका स्थायी कोई समाधान ही नहीं निकालते हैं। तो ये हमारी सरकारों की फेलियर कह लीजिए आप लोग, चाहे कुछ भी कह लीजिए। देखिए जहाँ से भूकंप उठता है वहाँ भूकंप मूल कह देते हैं, और सबसे पहले जहाँ देखते हैं भूकंप अधिकेंद्र कह देते हैं। ये चित्र भी देख लीजिए, उसके बाद हम लोग पढ़ते हैं। ये आप देखिए पी पी वेव्स हैं, और ये आप देखेंगे यहाँ आप लोगों को दिखाई दे रही हैं पी वेव्स सैड सो, यानी कि छाया चित्र आप लोग कह देते हैं ना, उसी की बात हो रही है। और कोर में आप देखते हैं कि केवल पी तरंगे ही प्रवेश कर पाती हैं, एस तरंगे नहीं कर पाती हैं। तो ये भी आप लोग देखिए एस तरंग प्राप्त करने का अभाव, और एस तरंगे जहां नहीं पहुंच पा रही हैं, छाया क्षेत्र हो गया ये, यहाँ भी आप लोग देख सकते हैं, यहाँ से पी तरंगे प्राप्त की जाती है। 103 डिग्री से आप देखिए 142 डिग्री पी तरंगों का छाया क्षेत्र। इसी तरह से इस तरह भी आप लोग देख सकते हैं। और एस तरंग एस तरंग छाया क्षेत्र आप लोग दिखाई दे रहा है ये पूरा, ठीक है, क्योंकि कोड में आप देखते हैं जा ही नहीं पाती हैं एस तरंगे, तो इन्हें भी देखिए। और ये हमारी प्यारी पृथ्वी है, पृथ्वी के अंदर से आप देखिए चुंबकीय तरंगें उठती हैं, क्या भूकंपीय तरंगें उठती हैं, और आप देखते हैं भूकंप आते हैं, भूकंपीय तरंगे। तो अर्थक्वेक के नाम से आप लोग जानते हैं, एक आकस्मिक अंतर्जात प्रक्रिया है जिसका शाब्दिक अर्थ है भूपटल अथवा धरातल का कांपना या फिर हिलना। और विद्वानों के अनुसार भूकंप भूपटल की कंपन या लहर है जो धरातल के नीचे या ऊपर शैलों के लचीलेपन या फिर गुरुत्वाकर्षण की स्थिति में क्षणिक विक्षोभ द्वारा उत्पन्न होती है। और भी भूकंप की उत्पत्ति स्वरूप आदि का भूकंप विज्ञान ने अधिक प्रकाश डाला है। और आपको मालूम होना चाहिए कि भूकंप विज्ञान को सिस्मोलॉजी कहते हैं आप लोग। भूकंप का प्रमुख वैज्ञानिक कारण शैलों की प्रतिरोधक क्षमता से अधिक आकस्मिक विक्षोभ का होना होता है। और शैलों में आकस्मिक विक्षोभ के कारण क्या है, इन्हें भी आप लोग देख लीजिएगा। एक बात और आप लोगों को बता दूं, अगर आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं, या आप लोग भूगोल को और विस्तार से पढ़ना चाहते हैं, तो आप लोग NCERT जरूर पढ़िएगा, ठीक है, वो बड़ा फायदा देंगे आपको।
तो शैलों में आकस्मिक विक्षोभ के कारण की बात करें तो विवर्तनिकी के कारण, ज्वालामुखी क्रिया, पिछली क्लास में आप लोग ज्वालामुखी को पढ़े होंगे, समस्थितिक समायोजन, भूपटल का संकुचन, प्रत्यास्थ पुनः चलन सिद्धांत, प्लेट विवर्तनिकी, अन्य कारण इसमें आप लोगों को देखने को मिलेंगे। विवर्तिक कारण की अगर हम लोग बात करें तो इसमें भूपटल पर तनाव और संपीड़न द्वारा विदर भ्रंश वलन पड़ते हैं और धरातल पर कंपन होता है। और ज्वालामुखी क्रिया के अंतर्गत प्रचंड लावा गैस एवं शिलाखंड का उद्गार भूपटल से होता है और भूकंप आते हैं। और समस्थितिक समायोजन के अंतर्गत अपरदन के विविध साधन महाद्वीपों के पदार्थों को काट छाट कर सागरों में निक्षेप कर देते हैं और जिससे सागर तली का भार अधिक होने से शैलें नीचे धंसकती हैं और भूसंतुलन के लिए पर्वतीय क्षेत्रों में उत्थान की क्रिया होती है और इससे शैलों में विक्षोभ उत्पन्न होता है और भूकंप आते हैं। और भूपटल संकुचन, भूपटल ठंडा होने से सिकुड़ने के कारण शैलों में खिंचाव और विक्षोभ भूकंप को जन्म देते हैं। प्रत्यास्थ पुनः चलन सिद्धांत में आप देखेंगे तो प्रोफेसर रीड के अनुसार भूगर्भिक शैलें रबड़ की भांति लचीली होती हैं और अधिक तनाव होने पर वे टूट जाती हैं और टूटे भूखंड पुनः खींचकर अपना स्थान ग्रहण करते हैं और इससे भूकंप आते हैं। प्लेट विवर्तिक सिद्धांत के अंतर्गत स्थल मंडल की दृढ़ एवं कठोर भू प्लेटें प्लेटों के किनारे रचनात्मक विनाशात्मक विनाशात्मक संरक्षी पर अधिकांश भूकंपीय घटनाएँ होती हैं और रचनात्मक किनारों पर दबाव मुक्त होने के कारण मैग्मा बाहर निकलने से भूकंपीय घटनाएँ विनाशात्मक प्लेट के किनारे साम, आ, सामने सामने गतिशील होने के कारण टकराते हैं, भूकंप आते हैं और संरक्षी किनारों पर रूपांतर भ्रंश पड़ते हैं और तीव्र तेजी से भूकंप आते हैं। ज्वालामुखी का आप देख लीजिएगा, आप देखिए कि अगर ज्वालामुखी नीचे लावा भरा पड़ा हुआ है, अगर उसे जगह ना मिले तो आप देखते हैं कि जगह बनाने के लिए बड़ी हलचल पैदा करता है, उससे भी भूकंप आ जाते हैं। तो ये सब आप देखिए होते रहते हैं। और इसमें अगर आप लोग देखें ना तो यहाँ भी कुछ पॉइंट है, इन्हें भी देख लीजिएगा। और भूकंप के कारण की बात करें तो ये भूकंप के अगर कारण पूछा जाता है तो इन छह पॉइंटों को आप लोग याद रखिए और लिख सकते हैं। विवर्तनिकी कारण, ज्वालामुखी क्रियाएँ, समस्थितिक समायोजन, भूपटल संकुचन, प्रत्यास्थ पुनः चलन सिद्धांत और प्लेट विवर्तन सिद्धांत, ये भूकंप के कारण है। ठीक है। और अन्य कारण में देखें तो जलाशयों की तली पर दबाव, भूपटल की दरारों में प्रविष्ट जल का गर्म होकर बाहर निकलना, लघु और कम प्रभाव प्रभावकारी भूकंप समुद्र तटीय भागों में भूस्खलन, हिमस्खलन आदि अन्य कारणों से जिन, हैं जिनके भू, जिनसे भूकंप आते हैं।
और भूकंप का वर्गीकरण देखें तो दो प्रकार से किया जाता है, एक तो उत्पत्ति के कारणों के अनुसार, एक, एक उद्गम केंद्र की गह-, गहराई के अनुसार। एक है आपका उत्पत्ति के कारणों के अनुसार कि कौन से कारण है, एक उद्गम केंद्र की गहराई कितनी है, कहां से आया है उसके अनुसार। तो उत्पत्ति के अगर हम लोग कारण में देखें तो आप देखें कि थी विवर्तनिक भूकंप, टेक्टोनिक अर्थक्वेक, इन्हें संरचनात्मक भूकंप भी या भ्रंश मूलक भूकंप भी कहते हैं। ये भूखंड में भ्रंशन क्रिया में से उत्पन्न होते हैं, जैसे पेरू में क्वीचेस, जापान में नियोदानी क्षेत्र, संयुक्त राज्य अमेरिका में कैलिफोर्निया में ऐसे ही भूकंप आप लोगों को देखने को मिलेंगे। ज्वालामुखी भूकंप की बात करें तो ये भूकंप ज्वालामुखी उद्गार से आते हैं, जैसे एंडीज में गायात्री ये उन्नीस सौ उनसठ में आया था, इंडोनेशिया में क्राकाटोआ, ठीक है, ज्वालामुखी ये भूकंप है। समस्थ-, समस्थितिक भू-, भूकंप ये उच्च पर्वतीय क्षेत्र और निम्न डेल्टाई भागों में आते हैं इस तरह के। पातालीय भूकंप, ये आप देखेंगे कि यह भूकंप भूगर्भ में 300 किलोमीटर से 700 किलोमीटर की गहराई पर उत्पन्न होते हैं, ये कम विनाशकारी होते हैं। भूकंप के प्रकार की बात करें तो आप देखेंगे उत्पत्ति के अनुसार विवर्तिक, विवर्तनिक भूकंप जैसे यूएसए की कैलिफोर्निया में, ज्वालामुखी भूकंप जैसे इंडोनेशिया का क्राकाटाओ, समस्थितिक भूकंप जैसे उच्च पर्वतीय भाग में। इन उदाहरण को भी याद रखिएगा, ठीक है, अगर क्वेश्चंस पूछे जाए तो आप लोग आसानी से लिख सकते हैं, दे सकते हैं। पातालीय भूकंप और उद्गम केंद्र के अनुसार तो उथले भूकंप, मध्यवर्ती भूकंप और गहरे भूकंप की बात हो रही है। यानी कि आप देखिए कि ये हमारी प्यारी पृथ्वी है, ठीक है, यहाँ आप लोग मान लीजिए जो पास में आप देखेंगे इस तरह से बात हो रही है, इन्हें ए ए बी सी मान लीजिए, तो ये आप देखेंगे इसी तरह से आप लोगों को देखने को मिलेगा। ए मतलब उथले भूकंप, बी मतलब मध्यवर्ती भूकंप और सी मतलब गहरे भूकंप। और ये उथले भूकंप होते हैं, यही सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाते हैं। उद्गम केंद्र की गहराई के अनुसार भूकंप की बात करें तो उथले भूकंप इनकी उत्पत्ति 60 किलोमीटर की गहराई तक होती है, 60 या 70 किलोमीटर, ठीक है, लगभग। मध्यवर्ती भूकंप की बात करें जिसे हम लोगों ने ए बी सी नाम दिया ना, तो बी की बात हो रही है, तो ये 70 किलोमीटर से 300 किलोमीटर की गहराई तक होते हैं। और गहरे भूकंप की बात करें तो 300 से 720 किलोमीटर की गहराई तक उत्पन्न होते हैं, जहां से यह भूकंप तरंगें प्रारंभ होती हैं, उसे उद्गम फोकस कहते हैं। क्या कहते हैं? फोकस कहते हैं। एक बार फिर से बता देता हूं, ए बी और सी आप लोगों ने जिसे माना है ना, उसी की बात हो रही है, ठीक है। ये मान लीजिए पृथ्वी है, पृथ्वी का एक करोड़ आप लोगों को देखने को मिल रहा है, तो इसके अंदर आप लोग ऊपर रहते हैं, यहाँ से अंदर आप लोग जाएंगे तो इन्हीं क्षेत्र की बात होती है। और इनमें आप लोग तीनों को याद रखिएगा, इनके नुकसानों को भी याद रखिएगा कि कौन सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाता है।
क्योंकि इनसे आप देखते हैं कि क्वेश्चंस पूछे जाते रहते हैं, क्या होता है पूछ लेता है। तो सबसे ऊपर आप देखेंगे यहाँ पृथ्वी से थोड़े नीचे आप देखेंगे कि इन्हें उथले भूकंप कह देते हैं। ये पृथ्वी ऊपर से आप देखेंगे 60 किलोमीटर की गहराई तक होता है, ठीक है यहाँ। और आप देखेंगे कि मध्यवर्ती भूकंप जैसे बी नाम दे दिया हम लोगों ने, कोई भी नाम आप लोग देख सकते हैं, 70 से 300 किलोमीटर की गहराई तक, और फिर 300 से आप देखें 720 किलोमीटर की गहराई तक गहरे भूकंप होते हैं, ठीक है। और जहां से आप देखें, जहां से यह भूकंप की तरंगें प्रारंभ होती है ना, उसे आप लोग क्या कह देते हैं, फोक उद्गम कहते हैं या फोकस कहते हैं, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसमें। अब चलिए आगे हम लोग बात करते हैं। अब देखिए आप लोग एक चित्र भी आपके सामने का एक दिखाई दे रहा है, स्थानीय पवनें, और ये आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा। ये देखिए यहाँ भारत है हमारा प्यारा, ये आप देख रहे हैं उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, ये अफ्रीका, ये यूरोप, एशिया हो गया, ये ऑस्ट्रेलिया हो गया, आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा इसमें, ठीक है। ये भी आप लोग यार पढ़िएगा। ये आप देखिए घाट घाटी पठार हो गया, पवन हो गई, और ये आप देखें पर्वतीय पवन हो गई। यहाँ आप देखेंगे पैम्परो, जांडा, ये आप लोग देखेंगे रॉकीज पर्वत हो गया ऊपर, चेनक, मरुस्थल, ये बोरा, ये सभी पवने हैं। आप देखिए ये भी आप लोग, ये आप देखें दक्षिणी अफ्रीका पठार, नॉर्वेस्टर यहाँ आप लोगों को देखने को मिल रहा है। चलिए हम तो भूकंप की उत्पत्ति और लहरें देखते हैं, ठीक है। ये चित्र आप लोग देखते रहिए। भूकंप की उत्पत्ति एवं लहरों की अगर हम लोग बात करें ना, तो भूपटल पर जहां भूकंप की उत्पत्ति होती है उसे उद्गम केंद्र, फोकस केंद्र कहते हैं। ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। भूकंप की उत्पत्ति होती है जहां से, उसे क्या कहते हैं आप लोग, उसे कहते हैं उद्गम केंद्र। और एक बार आप लोग चित्र में देख लीजिए, देखिए समझाने के लिए चित्र है, तो ये भूकंप मूल हो गया, ठीक है, जहां से आप देख रहे हैं आ रहा है, भूकंप केंद्र हो गया। और वहां से विभिन्न दिशाओं में भूकंपीय लहरें प्रसारित होती है। सबसे पहले उद्गम केंद्र से ठीक ऊपर धरातल पर स्थित बिंदु पर भूकंप लहरों का ज्ञान होता है, इसे अधिकेंद्र कहते हैं। अब आप देखिए कि यहाँ से जो भूकंपीय तरंगें उठ रही हैं वो आप देखिए, इसे भूकंप मूल कह दिया, केंद्र कह दिया। और यहाँ से सबसे पहले जहां आपको अनुभव होगा उसे भूकंप क्या कहेंगे, अधिकेंद्र कहेंगे, क्योंकि आप देखते हैं ये भूकंपीय तरंगें फैलेंगी भी तो इस तरह से, ठीक है, तो उन्हीं की बात हो रही है।
तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, इसे अधिकेंद्र कह देते हैं। और जहाँ भूकंप लेखी द्वारा भूकंपीय लहरों का अंकन किया जाता है, अधिकेंद्र पर सबसे अधिक लहरों की तीव्रता और केंद्र से दूर जाने पर तीव्रता कम होती है। इस तरह के क्वेश्चंस प्रीलिम्स में पूछ लेगा कि अधि अधिकेंद्र पर सबसे कम होती है लहरों की तीव्रता या अधिक होती है, तो सबसे अधिक केंद्र पर सबसे अधिक लहरों की तीव्रता होती है और केंद्र से दूर जाने पर केंद्र तीव्रता में कम होती है, तीव्रता कम होती है। भूकंपीय लहरें अधिक केंद्र से अधिक केंद्र से चारों ओर अंडाकार या वृत्ताकार मार्ग से प्रसारित होती हैं और समान तीव्रता या आघात वाली लहरें समभूमध्य रेखाएँ कहते हैं। ये भी पूछ लेगा कि समभूकंप रेखाएँ क्या होती हैं। तो देखिए आप लोग देखेंगे यहाँ कि ये आप देखिए तरंगें उठ रही हैं, क्या उठ रही हैं? तरंगें उठ रही हैं, भूकंपीय तरंगें उठ रही है। तो इसमें आप देखेंगे कि जो ये तरंगें उठ रही हैं ये अंडाकार में भी हो सकती हैं या वृत्ताकार मार्ग से प्रसारित होती हैं और समान तीव्रता या आघात वाली लहरें समभूकंप रेखाएँ कहलाती हैं। ठीक है, और एक ही समय पर भूकंप के आघात को प्रकट करने वाली रेखाएँ सह भूकंप रेखाएँ कहलाती हैं। यानी कि आप देखिए कि यहाँ भी भूकंप एक समय पे आया, यहाँ भी एक समय पे आए, एक समय पे यहाँ भी आए, एक समय पे यहाँ भी आए, इन सबको मिलाने वाली रेखा को आप लोग क्या क्या कहेंगे? सह भूकंप रेखाएँ कहते हैं। एक ही समय पर भूकंप के आघात को प्रकट करने वाली रेखाओं को सह भूकंप रेखाएँ कहते हैं। और भूकंपीय लहरों के स्वभाव गुण के आधार पर तीन भागों में इन्हें बांट दिया गया है। कितने? भूकंप की, भूकंपीय लहरों के स्वभाव, उनका स्वभाव क्या है, गुण क्या है उनका, उसके आधार पर तीन भागों में बांटा है इन्हें। ये आप देखेंगे कि आपकी, ये आप देखेंगे कि आड़ी तरंगें हो गई, इन सभी अनियमित तरंगें हो गई, ये देखिए ये प्रधान तरंगें हो गई, ठीक है, ये आड़ी तरंगें हो गई, ये आप देखिए धरातलीय तरंगें हो गई और ये अनियमित तरंगें हो गई। तो इन्हीं की बात हो रही है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। और आप देखेंगे कि प्राथमिक या प्रधान तरंगें, जिन्हें आप लोग प्राइमरी और पी वेव के नाम से जानते हैं, इसमें अणुओं का कंपन लहरों की दिशा के आगे पीछे होता है और इन्हें अनुदैर्ध्य लहरें भी कहते हैं। क्या कहते हैं? अनुदैर्ध्य लहरें भी कहते हैं। इसमें क्या होता है कि अणुओं का कंपन लहरों की दिशा में आगे पीछे होता है और इन्हें अनुदैर्ध्य लहरें भी कहते हैं। जब इनके पर्याप्त धक्के लगते हैं या दबाव पड़ता है तो इन्हें दबाव वाली लहरें भी कहते हैं। इनकी गति, गति आप देखेंगे 11 से 13 किलोमीटर प्रति सेकंड होती है।
और द्वितीयक या अनुप्रस्थ लहरें, इन्हें एस वेव या सेकेंडरी वेव्स के नाम से जानते हैं। और इसमें अणुओं की गति जल अथवा प्रकाश लहर की भांति लहर के समकोण आर पार होती है। यह लहरें तरल माध्यम से नहीं गुजरती हैं। गति इनकी चार दशमलव पाँच किलोमीटर प्रति सेकंड की होती है। तो जो आप देखिए पी वेव्स तरंगे हैं वो आगे पीछे उनकी दिशा होती है, और जो एस तरंगे हैं उनकी गति की बात करें तो जल की जो गति रहती है, लहर रहती है ना, प्रकाश की लहर रहती है, उसी की तरह भांति इनकी गति होती है। और भूकंप की उत्पत्ति और लहरों की बात करें तो भूकंप की उत्पत्ति उद्गम केंद्र और उद्गम केंद्र के ऊपर अधिकेंद्र, ठीक है, और लहरें P primary wave, S wave, secondary L surface wave, P G, S G, P X, S X, ठीक है। तो धरातलीय तरंगें भी होती हैं और सरफेस वेव्स के नाम से जानते हैं, एल वेव्स के नाम से जानते हैं। यह लहरें पृथ्वी का चक्कर लगाकर अधिकेंद्र पर पहुंचती हैं और धरातल के निकट ही चलती हैं और यह जल में भी प्रवेश कर सकती हैं। और सबसे ज्यादा नुकसान आप देखिए इसी से होता है। भूगर्भ की संरचना असमान घनत्व वाले शैलों की भूकंपीय लहरों का स्वभाव और स्वरूप बदल जाता है। पृथ्वी के अंतरतम में पी लहरों की गति तेरह किलोमीटर और एस लहरों की गति सात किलोमीटर प्रति सेकंड से प्रति सेकंड हो जाती है। अब आप देखिए, आप लोग खुद जानते हैं कि आप लोग रोड पर चलते हैं, अच्छी स्थिति रहती है रोड की तो आप लोग तेज गाड़ी चला पाते हैं, और बुरी स्थिति आ जाती है तो आप देखते हैं कि धीरे धीरे आपको चलना पड़ता है, टाइम लगता है। तो जो पृथ्वी का अंदर है ना, पृथ्वी का भूगर्भ ना, उसकी रचना असमान घनत्व वाले सेलों की भूकंपीय लहरों स्वभाव स्वरूप बदल जाता है, उनका घनत्व अलग अलग रहता है। आप देखते हैं चट्टानों का तो उसमें अलग अलग गति देखने को मिलती है। परंतु 1909 में क्रोएशिया की कल्प घाटी में भूकंप की लहरों की गति पी और एस लहरों से कम थी और पीजी की गति पाँच दशमलव चार, पाँच दशमलव चार एस जी की गति तीन दशमलव तीन किलोमीटर प्रति सेकंड थी, जो धरातल के ऊपर परत के निकट थी। और इसी प्रकार सन 1923 में ट्यूर, ट्यूरॉन ने भूकंपीय लहरों के अध्ययन से पी एक्स और S X, X X, S X लहरों का पता लगाया था, जो पृथ्वी की मध्यवर्ती परत इंटरमीडिएट लेयर में पी एक्स की गति 6.0 से 7.2 किलोमीटर और एस एक्स की गति तीन दशमलव पाँच से चार किलोमीटर प्रति सेकंड से चलती है। और सुनामिस, सुनामिस की उत्पत्ति सागर तलों में आकस्मिक परिवर्तन, अव्यवस्था और विस्थापन के कारण होती है। और यह सागरीय भूकंप, भूकंपीय लहरें हैं जो प्रबल और विनाशकारी होती हैं और पश्चिमी प्रशांत महासागर में अधिक सक्रिय हैं। भूकंप की तीव्रता रिएक्टर मापक से मापी जाती है। यहाँ ये रिएक्टर मापक की बात कर लेते हैं, भूकंप की किस तरह से मापा जाता है। तो देखिए भूकंप को दो तरह से मापते हैं आप लोग, एक तो परिमाण के आधार पर, एक तीव्रता के आधार पर। परिमाण यानी कि ऊर्जा की मात्रा का मापन हो रहा है, कितनी ऊर्जा निकली हुई है, और तीव्रता अलग-अलग हो सकती है, लेकिन ऊर्जा आप देखते हैं कि परिमाण इसका समान ही देखने को मिलेगा। तो आप देखेंगे कि रिएक्टर स्केल, रिएक्टर स्केल पर सिस्मोग्राफी विधि द्वारा इसका गणना की जाती, मापन किया जाता है। और इसमें अंक 10 अंक देखने आपको मिलेंगे। किस तरह से, मान लीजिए ये आप देखिए लाइन खींच ली, इसमें आप 10 अंक देखेंगे, 1 2 3 इस तरह से 10 तक आप लोग देखेंगे। और इसमें आप देखिए उप अंक में भी बटा होता है, एक अंक 10 उप अंकों में बटा रहता है। मान लीजिए एक है और ए दो है, आप देखेंगे तो इसके बीच जो आप लोग देखेंगे कि 10 उप 10 उप अंक भी छोटे-छोटे देखने को मिलेंगे। फिर आप देखेंगे दो पर आप लोग आएंगे, उसी की बात हो रही है, ठीक है। आप लोग देखते होंगे जो आप लोग ऊंचाई नापते हैं तो सेंटीमीटर, आप लोग उसमें भी देखते होंगे कि एक से दो के बीच में कुछ अंक आप लोग देखते हैं छोटे-छोटे, उन्हीं की बात हो, उसी तरह से आप लोग उदाहरण में ले सकते हैं, ठीक है। और आपको बता दूं कि मान लीजिए एक तीव्रता का भूकंप किसका परिमाण में रिएक्टर स्केल पे आप देख रहे हैं 10 अंक है, ये पहला हो गया, ये आप देखेंगे दूसरा हो गया और ये तीसरा हो गया। यहां आप देखिए कि भूकंप की अगर ऊर्जा, यहां देखिए एक्स है, क्या है, एक्स है, तो यहां आप लोग देखेंगे जैसे ही एक अंक की बढ़ोतरी होगी 32 गुना ऊर्जा वृद्धि हो जाएगी, यानी कि 32 एक्स हो जाएगा ये, ये भी आप लोग याद रखिएगा। कहने का मतलब है कि अगर रिएक्टर स्केल में एक अंक की वृद्धि होती है तो उसके भूकंप की परिमाण यानी कि ऊर्जा की मात्रा में 32 गुना की ऊर्जा की वृद्धि हो जाती, 32 गुना ऊर्जा की, ठीक है। वहीं अगर हम लोग तीव्रता की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि विनाशकारी प्रभाव की बात होती है, कितना तेजी से भूकंप आया हुआ है, और ये संशोधित मार्केली स्केल पर मापा जाता है। और इसमें आप लोगों को रोमन लिपि में 1 से 12 अंक देखने को मिलेंगे और एक अंक मान मतलब आप सोचिए कि एक तीव्रता अंक में 170 ग्राम टीएनटी ट्राईनाइट्रोटाइलोन टालुइन विस्फोट के बराबर ये आप देखेंगे तीव्रता देखने को मिलती है। तो इन दोनों के बारे में जरूर याद रखिएगा। भूकंप का परिमाण, ऊर्जा की मात्रा रिएक्टर स्केल पर सिस्मोग्राफी विधि द्वारा मापी जाती है और भूकंप की तीव्रता विनाशकारी प्रभाव को संशोधित मार्केली स्केल के द्वारा मापा जाता है। और रिएक्टर स्केल में 1 से लेकर 10 तक अंक होते हैं और जो आपका मार्केली स्केल है इसमें रोमन लिपि में 1 से 12 तक अंक आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो ये आप लोग याद रखिएगा।
ठीक है, अब हम लोग बात करते हैं भूकंप का वितरण। तो भूकंप विश्व के दुर्लभ एवं अस्थिर ज्वालामुखी क्षेत्रों में होने चाहिए। इनके प्रधान क्षेत्र के नवीन बलित पर्वतीय क्षेत्र हैं जहां समस्थितिक प्रक्रिया जारी है। और भूकंप की पेटी की बात करें तो प्रशांत परिधीय पेटी, मध्य महाद्वीपीय पेटी, मध्य अटला-, अटलांटिक पेटी, पूर्वी अफ्रीका पेटी। ये आप देखेंगे भूकंप की पेटियां आप लोग देख रहे हैं, क्या देख रहे हैं? भूकंप की पेटियां देख रहे हैं। और यहाँ आप लोग देख लीजिए ये क्या है, देखिए ये परिप्रशांत मेखला आप लोगों को दिखाई दे रही है। क्या देख रही है? परिप्रशांत मेखला। ठीक है, ये आप लोग इस तरफ भी देख रहे हैं और एक तरह से आप लोग परिप्रशांत प्रशांत महासागर को भी देख सकते हैं। यहाँ देखिए ये है, यहाँ आप लोग देखते हैं। फिर आप देखिए यहाँ आप लोग जाएंगे तो यहाँ आप लोगों को दिखाई देता है, यहाँ देखिए ये है प्रशांत महासागर पूरा फैला हुआ है, तो इन्हीं की बात हो रही है। यहाँ अगर आप लोग देखें और अगर अटलांटिक मेखला की बात करें तो इसमें आप देखेंगे कि अटलांटिक मेखला आपकी ये दिखाई दे रही है। क्या दिखाई दे रही है? ये दिखाई दे रही है। और वहीं अगर हम लोग अन्य की बात करें तो अन्य भी दिखाई दे रहा है। मध्य महाद्वीपीय मेखला यहाँ आप लोगों को दिखाई दे रहा है। इन्हीं सब क्षेत्रों की बात हो रही है। भूकंप का विश्व वितरण ये बताया जा रहा है। प्रशांत परिधीय पेटी में अगर हम लोग देखें तो इन तटीय भागों में विश्व का दो तिहाई भूकंप आते हैं। सबसे ज्यादा भूकंप आपको यहीं देखने को मिलेंगे। इसके दो क्षेत्र हैं, प्रशांत महासागर के पूर्वी तट पर अलास्का से निचले चिली तट तक, और दूसरा है प्रशांत महासागर के पश्चिम तट पर कमचटका से न्यूजीलैंड तक आप लोगों को देखने को मिलेगा। और दूसरा मध्य महाद्वीपीय पेटी, यह यूरेशिया में नवीन बलित पर्वत श्रेणी जैसे आल्प्स हो गया, Asia Minor, Caucasia, Iran, Balochistan, Afghanistan, Bharat, Burma और म्यांमार, इंडोनेशिया तक आपको मध्य महाद्वीपीय पेटी में देखने को मिलेगा। एक बात और आपको बता देता हूं, एक आपकी प्लेलिस्ट सूची बनी है विश्व भूगोल के नाम से, World Geography के नाम से, map का सहारा लेकर पूरा पढ़ाया गया है उसे। और उसमें हर, आप देखिए हर ज्वालामुखी को, हर किसी देश को दिखाया गया है, हर कुछ बताया गया है, तो उसे जरूर कवर कर लीजिएगा। और जब जब देखिए विश्व भूगोल को आप लोग पढ़ते हैं, भूगोल को पढ़ते हैं, तो map का सहारा लेकर पढ़ा करिएगा। तो उस क्लास को मुझे लगता है कि कवर जरूर कर लीजिए आप लोग, बहुत फायदा देगा आपको। मध्य अटलांटिक पेटी, यह पेटी मध्य अटलांटिक कटक के सहारे आर्कटिक महासागर में स्पिट्सबर्जन द्वीप से दक्षिण की ओर Iceland, Azores, Madeira, Canary, Cape Verde, Ascension, Saint Helena व प्रिंस एडवर्ड द्वीपों तक विस्तृत है। और इसकी पश्चिमी शाखा सेंट हेलेना से ट्रिनिडाड, ब्रिस्तान, दा कुन्हा और दक्षिण दक्षिण जॉर्जिया या दक्षिणी सैंडविच द्वीपों को पार करती हुई अंटार्कटिका तक गई है।
और एक अन्य शाखा प्रिंस एडवर्ड द्वीपों से उत्तर पूर्व की ओर रीयूनियन मॉरिशस से सेचिलिस महा मालदीव से दक्षिण पूर्व की ओर चागोस द्वीप समूह डी एगो गार्सिया होते हुए काक काक कोरू से ऑस्ट्रेलिया तक गई है और ये हिंद महासागर पेटी कहलाती है। क्या हिंद महासागर? हिंद महासागर आप लोगों को यहाँ देखने को मिल रहा है, ये है हिंद महासागर, तो इसे भी याद रखिएगा। और आप देखेंगे कि यहाँ कुछ और भी है पॉइंट, इन्हें भी देख लीजिएगा। पूर्वी पूर्वी अफ्रीका पेटी या सुएज नहर से लाल सागर की सहारे इथोपिया अफ्रीका की भ्रंश घाटी में युगांडा तंजानिया न्यासा झील होते हुए डिल गोवा खाड़ी तक विस्तृत है। मेडागास्कर भी इसी क्षेत्र में है। यह विवर्तनिक कारणों से भूकंप आते हैं यहाँ। एक बार आप लोग यहाँ भी देख सकते हैं, ये यूरोप यूरोपियन प्लेट आपको देखने को मिलेगा, दो North American plate, South American plate, Nazca plate, ये आप देखें पैसिफिक प्लेट, यहाँ भी पैसिफिक प्लेट, यहाँ भी आप देखते हैं प्रशांत महासागर, यहाँ भी प्रशांत महासागर आप लोगों को देखने को मिलेगा। इंडियन प्लेट यहाँ भी थोड़े अच्छे से दिखाई दे रहा है, यूरेशियन प्लेट हो गई, और Philippine pin plate, Java trench Indo Australian plate और अंटार्कटिक प्लेट, ये स्कोशिया प्लेट, नजका प्लेट, दक्षिणी America plate, Caribbean plate, San Andreas plate और पूर्वी उपसब महासागरीय प्रशांत महासागरीय plate, Aleutian plate, Juan de Fuca plate और मध्य अटलांटिक कटक, अफ्रीका प्लेट, अरेबियन प्लेट और यूरेशियाई प्लेट। ठीक है, यहाँ आप देखिए भारत भी आपको दिखाई दे रहा है। तो ये सब आप लोग भूकंप का वितरण फैला हुआ है। भूकंप, भारत में भूकंप क्षेत्र की बात करें तो भारत का उत्तरी पर्वतीय भाग भू संतुलन की दृष्टि से अस्थिर है और यहाँ सबसे अधिक भूकंप आते हैं और इसे जोन ऑफ मैक्सिमम इंटेंसिटी भी कहते हैं। उत्तरी मैदान पर्वतीय भाग के समीप स्थित होने के कारण हिमालय के निर्माण के समय संपीड़न पड़ने के कारण अनेक दरारें पड़ने से यह क्षेत्र भूगर्भिक हलचलों से शीघ्र प्रभावित हो जाता है और वैज्ञानिकों के अनुसार इस भाग में तलछट की पुनः व्यवस्था के कारण दूसरे भूस्खलन के द्वारा भूकंप आते हैं और इसलिए यह क्षेत्र कहलाता है जोन ऑफ कॉम्परेटिव इंटेंसिटी। और जबकि दक्षिण का पठार भू संतुलन की दृष्टि से अस्थिर है और स्थिर है और अतः यहाँ जोन ऑफ मिनिमम इंटेंसिटी कहा जाता है। आप लोगों ने कभी दक्षिण भारत में ज़्यादा भूकंप के बारे में नहीं सुना होगा। और आप लोग देखेंगे यहाँ हमारा पड़ोसी नेपाल है, यहाँ देखिए, दिल्ली में देखिए, आसपास क्षेत्रों में देखिए, काफ़ी भूकंप आते रहते हैं। तो इसी क्षेत्र की बात हो रही है।
तो इस तरह से आप देखेंगे कि भूकंप का चैप्टर भी आपका कवर होता है। आपके कोई सवाल हो, मेरे लिए सुझाव हो तो आप लोग जरूर दे सकते हैं। अगली क्लास में हम लोग पर्वतों के बारे में, पर्वत का निर्माण किस तरह से हुआ है उस पर बात करेंगे और उसमें भी हम लोग विस्तार से ही बात करेंगे। तो आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए और हम लोग मिलते रहेंगे। अपनी राय ज़रूर दिया करिएगा, बहुत मायने रखती है। कुछ और सुधार हो सकता है तो आप लोग उसे बताया करिएगा।